हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम देख रहे हैं पाइथन। पाइथन के आज के इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं कि किस प्रकार से हम लोग यूजर से वैल्यू लेके सीएसवी फाइल को रीड करवा सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए ये एक सीएसवी फाइल है, तो यहाँ पे हम लोगों को एक मॉडल इम्पोर्ट करवाना होगा और उस मॉडल्स का नाम क्या होगा, एस बी। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेते हैं, फिर यहाँ पे एक ओपन फंक्शन का हम लोग यूज़ करेंगे ना, जैसे हर फाइल को ओपन करवाने के लिए ओपन फंक्शन का यूज़ किया जाता है, उसी प्रकार से सी एस वी फाइल के लिए भी हम लोग ओपन फंक्शन का यूज़ करते हैं। देन यहाँ पे हम लोग को फाइल का नाम लिखना होगा, तो फाइल का नाम मैं दे देता हूँ file name dot S B. और तो अभी फ़िलहाल हम लोग रीड कर रहे हैं, तो इसको मैं सॉरी रीड नहीं राइट करवा रहा हूँ ना, यहाँ पे इसको हम लोग राइट मोड में लिखेंगे, मतलब ओपन करेंगे, ठीक है। और उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं एक वेरिएबल और ले रहा हूँ डब्लू नाम का, और इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं कि ऊपर में जो सी एस वी मॉड्यूल है उसके अंदर में एक फंक्शन अवेलेबल है राइटर नाम का, तो इसको भी हम लोग यहाँ से ले लेते हैं। इसमें ये पैरामीटर में हम लोग को ऊपर में जो वेरिएबल हम लोग बनाए थे ना एफ एच वाला, वो पास करना पड़ेगा इस प्रकार से। और उसके बाद में देखिए अब क्या होता है कि सी एस वी फाइल एक टेबुलर डाटा लेता है, तो हर टेबल का ऊपर में एक हेडर होता है, मतलब कि रोल नंबर, क्लास, उसके बाद में ना डाटा होता है। तो इसी प्रकार से एक लिस्ट यहाँ पे मैं बना रहा हूँ, उसका नाम मैं रख रहा हूँ हेडर। और देन यहाँ पे जो है डाटा का हेडिंग देना होगा वो देना होगा, हम मतलब लिखना है। जैसे मैं जो लेना चाहता हूँ मैं नेम इंसर्ट करवाऊँगा और उसके बाद एड्रेस, तो मैं यहाँ पे नेम और एड्रेस नाम का दो फील्ड ले लेता हूँ अपना टेबल के लिए, हो गया। उसके बाद में फिर W dot write row function use करूँगा मैं यहाँ पे, राइट रो फंक्शन यहाँ पे हम लोग यूज़ करके क्या कर रहे हैं कि ऊपर में जो हमारा हेडर वाला लिस्ट था ना, तो हम लोग राइट करवा दे रहे हैं किस फाइल में, file name dot C S V वाला फाइल में, ठीक है। उसके बाद या अब क्या करना है मुझको, और भी डाटा जो है जैसे कि नाम, बहुत सारा नाम हम डालना चाहते हैं, एड्रेस डालना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, एक लूप चलाऊंगा। बट इस लूप का कंट्रोल जो होगा यूज़र के हाथ में देना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ एन नाम का। और उसके बाद में फिर यहाँ पे ये एक नंबर होगा, क्योंकि इसको मैं रेंज में पास करने वाला हूँ, तो इसको हम लोग आई एन टी में कन्वर्ट कर देते हैं। और यूजर से हम लोग वैल्यू लेना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे इनपुट फंक्शन करेंगे। यहाँ पे यूज़र को मैं बोलूँगा कि भैया हाउ many data do you want to insert, इस तरह से मैं पूछ रहा हूँ तो उस हिसाब से वो अपना वैल्यू देगा। और देन यहाँ पे हमारा लूप चालू हो जाएगा। मैं फॉर लूप यूज़ कर रहा हूँ, फॉर आई इन रेंज। अब इस रेंज में हम लोग एन को पास कर देंगे तो इस प्रकार से अगर वो टू लिखता है तो ये लूप हमारा दो बार चलेगा, थ्री लिखता है तो तीन बार चलेगा, चार लिखता है तो चार बार चलेगा। अब यहाँ पे मैं क्या करा करा रहा हूँ, यहाँ पे मैं प्रिंट करा दूंगा। क्या प्रिंट कराऊंगा मैं, यहाँ पे रिकॉर्ड जो इंटर हो रहा है ना तो उसी को प्रिंट करा रहा हूँ। देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ इंटर रिकॉर्ड और उसके बाद यहाँ पे मैं जस्ट लिख दे रहा हूँ आई प्लस वन। तो इससे क्या होगा, प्रिंट होगा enter record one, enter record two, enter record three, इस प्रकार से जितना भी यूज़र वैल्यू दिया रहेगा उस हिसाब से यहाँ पे दिखाते जाएगा कि आप इंटर रिकॉर्ड वन कर रहे हैं, टू कर रहे हैं, थ्री कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, एक वेरिएबल ले रहा हूँ और उसके बाद यूज़र से वैल्यू लेना है, नेम नाम का वेरिएबल ले रहा हूँ और यूज़र से वैल्यू लेना है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे इनपुट फंक्शन का यूज़ कर रहा हूँ और फिर यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इंटर नेम। अब यहाँ पे क्या होगा, यूज़र जो भी वैल्यू देगा वो नेम नाम का वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। और दूसरा क्या है, एड्रेस, तो उसके लिए ए डी डी नाम का वेरिएबल मैं ले रहा हूँ और फिर मैं यहाँ पे इनपुट फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे यूज़र को फिर मैं बोल रहा हूँ कि भैया आप एड्रेस इंटर करिए, enter A D D R E S S address. तो इस प्रकार से यूज़र जो भी एड्रेस देगा वो ए डी डी नाम का वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। उसके बाद में अब ये तो हो गया। अब यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, मैं W dot W R I T write function का यूज़ कर रहा हूँ, W R I T write rows function, ठीक है। Write rows rows function use करके हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी डाटा यूज़र दे रहा है ना, नेम और एड्रेस, उसको हम लोग यहाँ पे राइट करवा देंगे, नेम एड्रेस, ठीक है। और देन ये काम हो गया हमारा यहाँ। उसके बाद हम लोग बाहर जाते हैं और यहाँ पे जाके मैं क्या करूँगा, एफ एच डॉट क्लोज करा दे रहा हूँ, फाइल को मैं यहाँ पे क्लोज करा दे रहा हूँ, ठीक है। और फिर अब ये सारा डाटा को मैं रीड भी करवाना चाहता हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ, फिर से मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ और फिर से इस फाइल को मैं ओपन करा रहा हूँ। और अभी फाइल का नाम तो वही होगा हमारा, file name dot C S V, मगर इसको अभी हम लोग रीड करना चाहते हैं तो इसीलिए इसका मोड मैं चेंज कर दे रहा हूँ, आर लिख दे रहा हूँ। तो इससे क्या होगा कि ये राइट मोड में ओपन होगा। और देन यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, जो सी वाला मॉडलस है, उसमें एक फ़ंक्शन और अवेलेबल है रीडर नाम से। हम लोग क्या करते हैं रीड करवाते हैं। यहाँ पे भी हम लोग क्या करना रहेगा एफ़ एच वाला वेरिएबल को पास कर देंगे हम लोग। इस प्रकार से आर में सारा डाटा अवेलेबल हो जाएगा। फिर हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग एक फोर लूप चलाएँगे फॉर I in are और देन यहाँ पे अगर मैं प्रिंट आई करूँगा तो ये एक एक डाटा जो रहेगा वो मुझको रीड करके दे। ठीक है, अब हम लोग और क्या करेंगे, यहाँ पे इसको क्लोज भी तो करवाना है। तो यहाँ जाते हैं हम लोग और यहाँ पे एफ़ एच डॉट फ़ाइल को क्लोज़ करवा देते हैं। रीड के लिए जो ओपन किए थे ना, रीड मोड वाला फ़ाइल, उसको हम लोग यहाँ पे क्लोज। ठीक है, अभी एक बार मैं इसको रन करता हूँ। एक बार ये पहले वाला आउटपुट है, इसको मैं हटा देता हूँ और एक बार फिर से मैं इसको रन कर रहा हूँ। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पे पूछ रहा है how many data do you want to insert, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ टू और फिर इंटर मारता हूँ तो यहाँ पे दिखा रहा है इंटर रिकॉर्ड वन। मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूँ इंटर नेम, फिर एड्रेस तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ B O N D A M U Banda Munda. और फिर यहाँ पे दूसरा एड्रेस यहाँ पे पूछा जा रहा है तो यहाँ दूसरा नाम पूछा जा रहा है तो मैं यहाँ पे एक नाम दे देता हूँ और और फिर यहाँ पे मैं एक एड्रेस दे देता हूँ और फिर मैं इंटर मार देता हूँ। देखिए अब नीचे में जो हम लोग बनाए थे ना फाइल को एक बार ओपन किए थे रीड करने के लिए, यहाँ पे हमारा डाटा दिखा रहा है रीड कर। ठीक है, मगर एक चीज़ क्या हो रहा है कि ये एम्प्टी लिस्ट दे रहा है हर एक डाटा के बाद में, ये हमको एक एम्प्टी लिस्ट दे रहा है। ये इसलिए दे रहा है कि वो स्लैश एन जो है वो रिटर्न करता है हम लोगों को। तो इसको सॉर्ट आउट करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पे जैसे ही ऊपर में ही अगर यहाँ पे मैं जहाँ रीड करवा रहा था यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ न्यू लाइन इक्वल टू और फिर ब्रैकेट ओपन क्लोज और देन इस कंपाइल करूँ करूँगा। अगर पहले मैं इसको काट देता हूँ यहाँ पे आउटपुट को और इसको फिर से एक बार हम लोग रन करते हैं। तो हम लोग रन किए और देन यहाँ पे फिर मैं तीन डाटा इस बार इंसर्ट करना चाहता हूँ तो मैं थ्री लिख रहा हूँ। यहाँ पहला नाम मैं दे देता हूँ Sachin, address B O N T A M U, फिर मैं यहाँ लिख देता हूँ सानवी और उसके बाद यहाँ एड्रेस दे देता हूँ आर ओ आर, फिर यहाँ देता हूँ, यहाँ पे मैं एड्रेस दे, इंटर कर देते देखिए अभी जो एम्प्टी स्ट्रिंग ये रिटर्न कर रहा था वो अब नहीं कर रहा। ठीक है, आइए एक बार प्रोग्राम को हम लोग फिर से देख ले रहे हैं। तो यहाँ पे कर क्या रहा है, सिंपल है। देखिए राइट रो फ़ंक्शन से अगर आप देखे होंगे, मैंने एक वीडियो अपलोड किया है राइट रो फ़ंक्शन समझाया मैंने उसमें, अगर आप उसको देख लीजिएगा। उससे हम लोग एक एक डाटा को क्या कर सकते हैं, राइट करवा सकते हैं सीएसवी फ़ाइल में। यहाँ पे क्या हुआ कि हेडर को मैं सिर्फ हेडर एक ही लिस्ट में राइट करवाना चाहता था, तो एक बार मैंने यहाँ पे राइट रो का यूज़ किया। उसके बाद फिर यहाँ पे जो ये जो राइट रो है, ये क्या हो रहा है कि जब तक ये लूप मेरा चल रहा है तब तक ये फ़ंक्शन, जब जब चल रहा है तब तक ये फ़ंक्शन मेरा क्या हो रहा है, एग्जीक्यूट हो रहा है और ये हर एक डाटा को राइट कर दे। ठीक है, अब अगर मान लीजिए कि अगर आपको बोला जाता है कि आप राइट रो फ़ंक्शन नहीं यूज़ करेंगे, मतलब राइट रोज फ़ंक्शन अगर आपको यूज़ करना है, ठीक है, तो हेडर यहाँ तक का प्रोग्राम तो सब वैसे ही रहेगा, कोई फ़र्क नहीं रहेगा। मगर उसके बाद यहाँ पे क्या करिएगा, आप एक एम्प्टी लिस्ट ले लीजिएगा। इस तरह से भी हम लोग कर सकते हैं, बस नीचे में चेंजेस हो जाएगा। यहाँ पे जो हम लोग यूज़ कर रहे थे ना ये फ़ंक्शन, इसको हम लोग यहाँ हटा देंगे। इसको हटाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक लिस्ट और हम लोग ले लेंगे और उसके लिस्ट के अंदर में यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो डाटा यूज़र से हम लोग ले रहे थे नेम और आपका एड्रेस के लिए ऐड नाम का वेरिएबल, वो इस लिस्ट में चल जाएगा। और फिर इस लिस्ट को क्या करेंगे, ऊपर में जो हमारा लिस्ट है ना डाटा नाम का जो एम्प्टी है, उसमें हम लोग अपेंड करवा देंगे, अपेंड, और फिर इसके अंदर में ये जो लिस्ट हम लोग बनाए नया वाला, तो हम लोग अपेंड करवा, ठीक है। इससे क्या होगा, ये हमको मिल जाएगा नेस्टेड लिस्ट मिल जाएगा। और मैंने आपको राइट रो फ़ंक्शन में दिखाया था कि उसमें हम लोग नेस्टेड लिस्ट किस तरह से हम लोग यूज़ करते हैं, मतलब एक ही साथ सारा डाटा चल जाएगा। तो अब इसको हम लोग लूप के बाहर में यूज़ करेंगे। यहाँ लूप के बाहर में यहाँ पे लिखेंगे W dot writes, W dot write, यहाँ पे लिखना होगा हम लोग को रोज़। देखिए फर्क है दोनों में, वो वाला हम लोग रोज़ यूज़ कर रहे थे, ये रोज़ है, एस आ जा रहा है, ठीक है। इसमें क्या होता है, नेस्टेड लिस्ट लेता है और नेस्टेड लिस्ट जो बना है हमारा वो कौन सा है, वो है डाटा नाम का लिस्ट। अब काम तो सेम करेगा ये, ठीक है। एक बार मैं यहाँ का आउटपुट जो है प्रीवियस आउटपुट उसको हटा देता हूँ और हटाने के बाद में फिर से मैं इसको रन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे भी काम बिल्कुल वैसे ही करेगा ये। देखिए यहाँ पे मैं इस बार दो ही डाटा ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं नाम लिख देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मैं एड्रेस लिख देता हूँ, फिर यहाँ पे मैं एक नाम दे देता हूँ और फिर यहाँ पे मैं एक एड्रेस दे देता हूँ और इंटर। देखिए काम सिमिलर कर रहा है, बस तरीका अलग हो गया है। एक हम लोग राइट रोज़ यूज़ किए थे, एक में हम लोग राइट रोज़ यूज़ किए, ठीक है। अगर आप लोगों को मेरा ये आज का क्लास अच्छा लगा होगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।